यदि मनुष्य कुछ सीखना चाहे तो वह अपनी हर परिस्थिति से कुछ न कुछ सीख सकता है। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने खास कार्यक्रम Hello PMC में। मैं हूं आपके साथ नम्रता। दर्शकों, ये कार्यक्रम हम हर हफ्ते गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को लेकर आते हैं आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए, आपके जीवन में चल रही तमाम उलझनों को दूर करने के लिए। आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं सीनियर पिरामिड मास्टर्स, और इसी कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद है senior pyramid master Aruna Sehgal ji, जो कई सालों से ध्यान से जुड़ी हैं और ध्यान के माध्यम से लोगों के जीवन को बदल रही हैं। तो चलिए बिना देर के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और स्वागत करते हैं अरुणा मैम का। मैम, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, pmc का बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी। तो दर्शकों, हम आपके साथ लाइव जुड़ चुके हैं। यदि आपके मन में भी कोई सवाल है, जीवन में कोई समस्या है, कोई कंफ्यूजन आपको परेशान किए हुए है, तो नंबर्स लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। फोन उठाए, कॉल करें और अपना सवाल हमसे पूछें। जी, तो मैम, जैसे कि मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा कि अगर मनुष्य सीखना चाहे तो हर परिस्थिति से कुछ ना कुछ सीख सकता है। तो मैम, मैं यही चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि हर परिस्थिति जो है वो हमारे जीवन में कुछ ना कुछ सिखाने आती है, तो हमें निराश नहीं होना चाहिए जब चीज़ें हमारे अकॉर्डिंग ना हो। तो मैं चाहूँगी मैम हमारे दर्शकों को बताएं।
बिल्कुल ठीक है, हर परिस्थिति हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। जीवन है ही सीखने की चीज़। सुख और दुख की परिभाषा हमने अपने माइंड से, अपनी बुद्धि से बनाते हैं, अपनी सोच से बनाते हैं, परंतु हर परिस्थिति हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। तो हमेशा कोशिश करें कि ये जो परिस्थिति हमारे सामने आई है, चाहे किसी रूप में भी है, चाहे कोई भी चैलेंज है, वो हमें सिखाना क्या चाहता है। अगर आपको खुद को समझना आए तो हम उस परिस्थिति से ही प्रश्न कर सकते हैं कि तुम मुझे सिखाना क्या चाहते हो। उसमें चाहे हमारे शरीर की कोई बीमारी ही क्यों ना हो, वो भी हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। परिवार के रिलेशंस में अगर कोई बात है तो वो भी हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। संसार में हम रह रहे हैं, हर सिचुएशन, हर परिस्थिति, कोई भी जीव जंतु प्राणी पेड़ पौधे हमें हमेशा सिखाते रहते हैं।
इसलिए अवेयर रहें, जागरूक रहें कि वो परिस्थिति हमें क्या सिखाने चाहती है, कौन सा लेसन हम इससे सीख सकते हैं, तो हम अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे। इसलिए हर परिस्थिति को बहुत जागरूकता के साथ जीवन में धारण करें और उससे कुछ न कुछ सीखते हुए सुख का अनुभव करें।
जी, और जागरूकता के साथ हर परिस्थिति को धारण करने के लिए ज़रूरी है ध्यान करना, क्योंकि ध्यान होगा तभी हम जागरूकता के साथ सीख पाएंगे हर परिस्थिति से।
ध्यान। जी, ध्यान के लिए मतलब हमें ध्यान करना क्यों है ये भी हमें पता होना चाहिए।
जी।
हम सोचते हैं कि ध्यान एक परिक्रिया है, बस कर ली और है। मेन उसका मकसद क्या है कि हम अपनी जो आत्मा की आवाज़ है, इंट्यूशन पावर है, उसको समझ पड़े।
जी।
उसको समझने के बाद ही हम जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। तो ध्यान, ध्यान के लिए ज़रूरी है तीन चीज़ें। आप अपनी लेग्स क्रॉस करिए, दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में फंसा लीजिए, स्पेक्स पहनिए तो उतार लीजिए, जिस भी स्थान पर आप बैठे आरामदायक स्थिति में बैठे और केवल आती हुई श्वास और जाती हुई श्वास के साथ जुड़े। यही ध्यान की सबसे अच्छी विधि।
जी मैम, इसी के साथ दर्शक जुड़ चुके हैं, उनका प्रश्न भी जान लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
नमस्कार, मैं मनीष बोल रहा हूँ इंदौर से।
जी मनीष जी, सवाल क्या है आपका?
सवाल मेरा ये है कि जैसे जो Anapanasati विधि जो बताई है इसमें,
जी,
तो इसमें जस्ट मतलब जो इसमें कई वीडियो मैंने देखे हैं, इसमें जैसे मिरेकल होता है, किसी को कुछ प्रॉब्लम है थायराइड की है या किसी को कुछ भी इशू रहता है डिप्रेशन वगैरह, और वो मतलब वो इसी से सॉर्ट आउट हो जाती है क्या, या फिर कोई स्पेशल वो गाइडलाइंस के उसमें होता है?
जी मनीष जी,
जी मनीष जी। जी मैम।
और दूसरा, हाँ एक मिनट और बोलना चाहूँगा, इसको थोड़ा सा मेथड को और क्लेरिफाई कर दीजिए, मतलब मैं भी इससे कैसे मतलब इसको करना है।
जी
जी।
वैसे मैं करता हूँ घर पे कोशिश वीडियो देख के, तो वो सही है क्या?
जी जी मनीष जी, सबसे पहली बात है कि आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आपने ध्यान में अपने आप को जानने के लिए आगे कदम रखा, ध्यान के बारे में जानना चाहते हैं। तो हम जब ध्यान करते हैं, ध्यान की पहली परिस्थिति अपनी टांगों को क्रॉस करना है, अपने दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में फंसाना है, आंखें बंद करनी है और इन बंद आंखों के साथ हम किसी स्थान में भी बैठ सकते हैं, कहीं पर भी, चाहे बेड पे बैठे हैं, चाहे ज़मीन पे बैठे हैं, चाहे कुर्सी पे बैठे हैं, पर ये तीनों शर्तें ज़रूरी हैं कि आपकी टांगें, हाथ और वो क्रॉस होनी चाहिए और आंखें बंद होनी चाहिए।
इससे होता क्या है कि जब हम, आपका जो दूसरा प्रश्न, पहला प्रश्न था कि आप कोई भी बीमारी ठीक कर सकते हैं, तो उसके लिए समझने के लिए क्या होता है कि जब हम ध्यान में रहते हैं और शून्य अवस्था में जाते हैं, जब हम सोच विचार से परे हो जाते हैं, ज़ीरो स्थिति में जाते हैं, उस समय ऊर्जा ब्रह्मांड से हमारे शरीर में प्रवेश करती है। हमारी बीमारियां ठीक कैसे होती हैं? जब हमारी ऊर्जा शरीर की बढ़ती चली जाती है तो हमारी जितनी भी नस नाड़ियां हैं उनकी सफाई होती चली जाती है और उससे हमारी बीमारी दूर होनी शुरू हो जाती है। कोई भी बीमारी का कारण हमारी ज़्यादा सोच, ऊर्जा की कमी और किस तरीके की हम सोच रखते हैं इसके ऊपर डिपेंड करता है। परंतु जब हम ध्यान करते हैं, कोई विचार नहीं रखना, कोई सोच नहीं रखनी, केवल आती हुई श्वास और जाती हुई श्वासों के साथ आप जुड़े रहेंगे तो आप ऊर्जा को बढ़ाते चले जाएंगे। ये जो तीनों बंद हमने लगा दिए, टांगे क्रॉस करके, हाथ बंद करके, आंखें बंद करके, जो ऊर्जा इस समय हमें मिलेगी जब हम ज़ीरो स्टेट में होंगे तो वो हमारे शरीर की हीलिंग के लिए हो जाती है। पहले सफाई होती है, फिर हीलिंग होती है। इसको और अच्छे तरीके से समझना है तो pmc hindi के ऊपर एक स्पिरिचुअल रियलिटी मूवी है यूट्यूब के ऊपर, उसको देखिए, सुनिए, आपको समझ आएगी और गहराई से समझ आएगी। धन्यवाद।
जी, तो मनीष जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। जैसे कि मैम ने बताया कि ध्यान के माध्यम से आपकी कोई भी बीमारी ठीक हो सकती है, आपको ध्यान करना है और साथ ही स्पिरिचुअल रियलिटी मूवी आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके देख सकते हैं। और अधिक जानकारी अगर आप किसी स्वास्थ्य संबंधित प्रश्न पे पाना चाहते हैं तो आप आज 5 से 6 बजे के बीच डॉक्टर से पूछो में भी कॉल कर सकते हैं और अपना सवाल पूछ सकते हैं डॉक्टर एस रंजन सर से। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, जैसे कि बहुत से प्रश्न हमारे पास सोशल मीडिया के माध्यम से भी आते हैं, तो आइए उन्हें भी जान लेते हैं। मैम, इनका सवाल है, हमें कैसे पता चलेगा कि हम जो काम कर रहे हैं वो सही है या गलत, क्योंकि उस वक्त तो सब इम्पोर्टेंट ही लगता है।
हर काम इम्पोर्टेंट है, इसकी परिभाषा सही या गलत ये हमारा माइंड सेट करता है। परंतु एक बहुत ही अच्छा, क्योंकि आप जब कार्य कर रहे हैं अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और आपको एक आनंद की अनुभूति होती है, एक शांति की अनुभूति होती है, वो जो काम करने के बाद आपको जो सुकून मिलता है वही आपका परिचय है कि आपने जो काम किया वो हंड्रेड परसेंट अपने पूरे उसके साथ किया है, वो उस समय के हिसाब से बिल्कुल सही था।
जी, तो मैम अगला सवाल हम जान लेते हैं। मैम, इनका सवाल है, पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से सोच बहुत गंदी हो गई है, कैसे ठीक करूं इसे और बुरी आदतें कैसे छोड़ूं?
जो हमने पास्ट अनुभव किया है, उस पास्ट के अनुभव को हम जानना भी चाहते थे, तो वो जो पास्ट का हमने अनुभव किया आज हमें बुरा लग रहा है, परंतु वो अनुभव जो था हमें तब भी कुछ सिखाना चाहता था, आज भी कुछ सिखाना चाहता है। तो हमें बुरा लगना ही नहीं चाहिए। उसी अनुभव से हम दोबारा प्रश्न करें कि तुम मुझे सिखाना क्या चाहते हो। ज़्यादातर पास्ट के अनुभव हमें पेशेंस लेवल को बढ़ाने के लिए सिखाना सिखाते हैं, एक्सेप्ट करने के लिए सिखाते हैं, जो जीवन में एक्सेप्टेंस है उसका बहुत बड़ा लेसन देने के लिए आते हैं। तो हमेशा जो अनुभव है उसको हम हमेशा यही दे के चलें, पहले भी हम उसके साथ भुगतान कर रहे थे क्योंकि हमने पहले भी उसको पूरी तरह से सीखा नहीं। तो आज अब बिल्कुल तैयारी करके ध्यान को ज़्यादा बढ़ाकर अपनी इंट्यूशन को सुनने की आदत डालकर आपके अंदर जो आवाज़ आती है उसको सुनिए और समझिए कि पास्ट मुझे क्या सिखाना चाहता था। ज़रूरी नहीं है आपको आपके अंदर से ही आवाज़ आए, कभी-कभी आपको बाहर की परिस्थितियाँ या बाहर को आपको कोई भी व्यक्ति मिलता है या कोई और परिस्थिति आपके सामने आती है, वो भी आपको सिखा सकती है और वो भी आपको पास्ट से उभरने का रास्ता दे सकती है। इसके साथ साथ और बहुत गहरी चीज़ है कि आप बुक्स पढ़िए। जब तक आप स्वाध्याय नहीं करेंगे, कई बार बहुत से उत्तर आपको स्वाध्याय के माध्यम से भी मिल जाते हैं। तो जो patriji ने 18 प्रिंसिपल्स बनाए उनमें सबसे इम्पोर्टेंट ध्यान है। स्वाध्याय करिए, सज्जन सांगत्य करिए और ध्यान को सिखाते रहिए, तो आपको बहुत से उत्तर मिलेंगे।
जी मैम, ये तो पास्ट एक्सपीरियंस की बात कर रहे थे, शायद ये अपनी पास्ट इसी लाइफ के पास्ट की बात कर रहे थे, पर बहुत लोगों को है पास्ट अपने पिछले जन्म के बारे में भी पता लगता है, पास्ट लाइफ के बारे में। तो मैम सबको नहीं पता लगता है, कुछ कुछ लोगों को पता लगता है। तो मैम यही जानना चाहूँगा कि क्यों ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग तो जान पाते हैं और कुछ लोग नहीं जान पाते, जबकि क्यूरियोसिटी तो सब में ही होती है ये जाने कि हम पिछले जन्म में हमने क्या कर्म किए थे। तो ऐसे अलग अलग एक्सपीरियंस क्यों होते हैं सबको?
सबको अलग-अलग अनुभव इसलिए होते हैं कि हम अलग-अलग सोल्स हैं और हमारा अलग-अलग अनुभव करना, सीखना ही हमारा, जब हम जन्म लेते हैं इसीलिए लेते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि सबको ही पास्ट लाइफ दिखाई देगी अपनी, जिसके लिए ज़रूरत है। अगर एक आदमी व्यक्ति मान लो कि सामने अगर उसको कोई चीज़ खाता है तो उसको अच्छी डाइजेस्ट नहीं हो रही है और पर वो एक्टिव है, उसको पता चल रहा है कि ये चीज़ मुझे डाइजेस्ट नहीं हो रही है, और वो उससे संभल जाता है कि हाँ ये जो चीज़ है ये मेरे शरीर के लिए अच्छी नहीं है तो वो उसको छोड़ देता है। या कोई और अनुभव, पानी में जाने से डरना या नहीं जा पाता, तो आप सोचिए कहीं ना कहीं वो चीज़ आपके पास्ट के साथ रिलेटेड है। या तो उसके लिए अपना कदम उठाएं और देखें कि ये डर मेरा, उसके हम प्रश्न कर सकते हैं अपने आप से ही कि ये डर मेरा किस लिए है। अगर मैं पानी में जाता हूँ तो मेरा डर किस लिए है, मैं क्यों डरता हूँ, तो आपको आंसर मिलेगा। और अगर नहीं आंसर मिलता तो आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करने से, स्लो प्रोसेस में आप एक एक कदम रखकर आगे बढ़ेंगे तो आपका वो डर भी, वो जो परिस्थिति है वो भी आपको कुछ ना कुछ सिखा जाएगी कि आप ये कदम क्यों नहीं उठा पा रहे थे। तो इसलिए जो परिस्थिति है, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो सीख लेते हैं सिर्फ, फिर उनको पास्ट एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है। जो एक्सेप्ट कर लेते हैं चीज़ों को और जो लेसन उससे सीखना है सीख लेते हैं, तो अब उनको पास्ट लाइफ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पर बहुत सी परिस्थितियों में ज़रूरत पड़ती भी है। हम अपने ध्यान को बढ़ाते चले जाएंगे, अगर हमारे लिए अनिवार्य होगा तो हमें पास्ट लाइफ का अनुभव अपने आप भी हो सकता है। तो इसीलिए ज़रूरी नहीं है कि हम इधर उधर पैर मारते रहें कि मुझे पास्ट लाइफ ही करनी है। आप अपने ध्यान को बढ़ाइए, अपने टाइमिंग्स को बढ़ाइए, आपकी ऊर्जा के साथ साथ वो वॉश आउट भी हो सकता है और आपको जो लेसन सीखना है आप सीख भी सकते हैं। जी
जी मैम, इसी के साथ दर्शक भी जुड़ चुके हैं, उनका बात, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो
हाँ हेलो,
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मैं वैष्णवी गुजरात से बोल रही हूँ।
जी वैष्णवी जी, सवाल क्या है आपका?
अ, मेरे दादाजी है वो पंद्रह साल से मीन्स चल नहीं पा रहे हैं, घर में चलते सपोर्ट ले लेके। तो ये आपके ध्यान का वो सब देखते हैं, टीवी पे आता है तो तो वो पूछना चाहते हैं कि ये ध्यान करते वक्त कैसे विचार लाने चाहिए, क्या करना चाहिए जिससे उनको थोड़ा रिलीफ मिले, चल चाहे चल सके ऐसा।
जी, तो अभी ध्यान करते हैं दादाजी?
ध्यान योगा वगैरह करते हैं, ध्यान भी अभी अभी करना है।
अभी ध्यान जी जी मैम।
जी, सबसे बड़ी चीज़ है कि आप योगा करते हैं, अच्छी बात है। आप घर के अंदर चल रहे हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। और आपने उत्सुकता दिखाई कि मैं और अच्छे तरीके से चल पाऊँ और अपने जीवन यापन अच्छी तरीके से कर पाऊँ, तो उसके लिए आपको ध्यान करना भी ज़रूरी है। ध्यान क्या चीज़ है कि जैसे हम रात को सोते हैं, हमें ऊर्जा मिलती है और हम अपनी दिनचर्या को पूरा करते हैं, हमारी जो बॉडी के बाकी फंक्शंस हैं वो पूरे करते हैं।
परंतु ध्यान एक ऐसी चीज़ है, जब हम कॉन्शियसली पूरे अवेयर होकर अपने ही सांसों के साथ रहने की आदत डालते हैं तो हमारी ऊर्जा बढ़ जाती है। और वो ऊर्जा जो हमारी नस नाड़ियाँ ब्लॉक हुई हुई हैं, उनको हम साफ करते चले जाते हैं और जैसे जैसे उनकी सफाई होती जाती है तो आप धीरे धीरे कुछ ना कुछ और सीखते चले जाएंगे। हमारे जो सोच विचार है, हमारा चल ना पाना, आगे बढ़ ना पाना, ये कहीं ना कहीं जीवन में हमने अपनी जो विचार हमारे थे पास्ट में, इसी जीवन के या पास्ट के, हमने उनकी ओर गौर नहीं किया। परंतु अब जब हम जागरूक हो जाएंगे और ध्यान करना शुरू हो जाएंगे तो धीरे धीरे क्या होता है, पहले पहली परत हटती है आपके विचारों की, जो आपके अभी के विचार होंगे वो हटेगी, और उसके बाद जो और गहराई की परतें हैं, हमने पता नहीं कब से, जब से जन्म लिया या उससे पहले से क्या-क्या चीज़ें भर कर रखी हैं, तो वो धीरे-धीरे विचारों के माध्यम से बाहर आती हैं। तो इसलिए ध्यान करना बहुत ज़रूरी है। आप पिरामिड का उपयोग करें, पिरामिड कैप्स मिलती हैं, आप pmc hindi से भी संपर्क कर सकते हैं, ऊर्जा फाई डॉट कॉम से भी आपको मिल सकती हैं। आप वहाँ से कैप लीजिए या सिर पर इनके रूम में टू बाई टू का पिरामिड लगवा दीजिए। उस ऊर्जा के साथ ये जब ध्यान करेंगे तो ध्यान की बहुत वृद्धि होगी और उससे इनकी बीमारी की भी ठीक होती चली जाएगी और हीलिंग बढ़ती चली जाएगी। तो ध्यान करना बहुत ज़रूरी है। जी।
जी, तो वैष्णवी जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, इससे पहले अभी हम पास्ट लाइफ की जब बात कर रहे थे तो एक प्रश्न मेरे मन में उत्पन्न हुआ कि हमें बहुत सारे विजुअल्स दिखते हैं, बहुत सारे, जैसे जब हम ध्यान करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमें दिखती हैं, तो ये कैसे पता चलता है किसी व्यक्ति को कि वो उसके पास्ट लाइफ का है, यानी हम कहते हैं पास्ट लाइफ एक्सपीरियंस हुआ, बट ये कैसे पता चलता है, कंफर्म कैसे होता है कि वो पास्ट लाइफ में ही हमारे साथ घटित हुआ था?
हमें जो ऐसे तो रूटीन में हम बैठे हैं तो हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा और हम ध्यान में बैठते हैं या कुछ भी चीज़ हमारे अंदर से आवाज़ आती है, कुछ ईयर की फीलिंग होती है या कोई हम किसी स्थान पर चले जाते हैं, तो हमें Trust करना पड़ेगा कि ये हमारे अंदर का जो मिरर है वो हमें कुछ दिखा रहा है। Trust is the best factor कि आप Trust करिए कि जो है आपके पास है। अब उसका अनुभव करने के लिए, सर्च करने के लिए बहुत लोगों ने अनुभव किए हैं ऐसे कि अगर मान लो उनको किसी कंट्री का विजन आ गया तो उन्होंने उस कंट्री की बुक्स लेकर पढ़ी, पता चला कि वाकई वो चीज़ वहाँ पर है या नहीं है, तो इससे उनका वो अनुभव जो था पास्ट का वो उनको पक्का हो गया। ऐसे ही कई लोग लैंग्वेज के बारे में बात करते हैं या ईयर पता चलता है, तो हमें Trust करना पड़ेगा पहले, फिर उसके बाद हम उसके ऊपर कुछ और काम कर सकते हैं।
जी मैम, और ये जो समझ आती है वो भी मैम ध्यान के बाद ही आती है।
हाँ, वो हमारा अनु जितना हम करते साधना करते रहेंगे, साधना करते रहेंगे तो धीरे धीरे ये एक ही दिन में डेवलप नहीं होता। हो सकता है किसी का पास्ट बहुत साधना की हो उसने और अभी एकदम अचानक अभी उसने समय आ गया और उसने एकदम अचानक करना शुरू कर दिया, तो उसको उस जल्दी भी हो सकता है। पर जितना हम साधना करेंगे उसमें परिपक्व होते जाएंगे। इसीलिए बोलते हैं कि बुक्स पढ़िए, अलग-अलग मास्टर्स की बुक्स पढ़िए, स्वाध्याय करिए, सज्जन सांगत्य करिए, ताकि आप लोगों के अनुभवों से और मास्टर्स के अनुभवों से कुछ सीख पाएँ। और जब कभी आपको अनुभव होगा तो वो पूरी तरह से उसके ऊपर एक स्टैंप लग जाती है, हाँ भाई मैंने ये चीज़ भी पढ़ी थी, ये चीज़ है।
जी तो दर्शकों, हम लगातार आपके साथ लाइव जुड़े हुए हैं। यदि आपके मन में भी कोई सवाल है, ध्यान और अध्यात्म से जुड़ा कोई भी प्रश्न है, तो आप हमें स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। जी तो मैम अगला सवाल हम जान लेते हैं। मैम इनका प्रश्न है, मोक्ष के बाद भी आत्मा को जन्म क्यों लेना पड़ता है? क्या मोक्ष भी अंतिम नहीं है?
हमें पहले तो यही समझना है कि मोक्ष है क्या। पहला, हम सिर्फ शब्दों पे ना जाएं। मोक्ष मतलब कि हर चीज़ से मोह का खत्म, क्षय हो जाना, खत्म हो जाना, और ताकि हम अपने चारों तरफ हर किसी को उसी परमात्मा शक्ति के रूप में देख पाएं, वही हमारा एनलाइटनमेंट होता है। और एक आत्मा जब जन्म लेती है तो उसके बहुत से पर्पस होते हैं, उसको बहुत कुछ सीखना होता है, तो वो बहुत कुछ सीखती है। अगर हमने सब कुछ, सभी लेसन सीख लिए हैं और हम फिर भी जन्म ले रहे हैं, तो अभी क्या है, लोगों को सिखाने के लिए हमें जन्म लेना पड़ता है, हमें स्प्रेडिंग के लिए जन्म लेना पड़ता है, और लोगों की मदद करने के लिए जन्म लेना पड़ता है। आप तो समझ गए कि आप स्वयं अपनी लाठी बन सकते हैं, खड़े हो गए, स्वयं ही आप प्रकाश हैं, तो क्या आप औरों को नहीं सिखाएंगे कि और भी स्वयं ही अपनी लाठी बन सकते हैं, स्वयं ही अपने आप को समझ सकते हैं? तो बहुत से लोग इस कारण से भी आते हैं। अलग-अलग तरीके की स्प्रेडिंग है। कोई ध्यान सिखाने के लिए उसने जीवन में ध्यान नहीं सिखाया, उसने बोलना नहीं सीखा। ऐसा नहीं है कि हम एक बार प्रकाश स्वरूप हो गए तो और बहुत से लेसन्स हैं जिनकी वजह से हम अपनी इच्छा से दोबारा से जन्म लेते हैं। जो भी कोई लेता है दोबारा से, वो इच्छा से जन्म लेता है कि मुझे ये भी काम धरती पर आकर पूरा करना है, तो इसलिए वो दोबारा जन्म लेता है।
जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं। मैम इनका प्रश्न है, मुझे सादा जीवन और पहले के समय में जैसे सब कुटिया में रहते थे वो बहुत अच्छा लगता है। ऐसे आज की तरह समस्याएं नहीं होती थी, सिंपल जीवन था। क्या मेरे मन में इस तरह जीने की इच्छा उत्पन्न होना सही है?
जीने की इच्छा इस तरीके से सादे जीवन में जीना बिल्कुल सही है, पर एक सबसे अच्छी चीज़ है कि संसार में निर्माण, जब आपने सब कुछ छोड़ दिया और कॉर्नर में जाके बैठ गए, तो आपने जैसे होता है एक मीठा और खट्टा, तो आपने दोनों चीज़ें तो चखी नहीं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि मीठे का स्वाद क्या है और खट्टे का? आप तो सिर्फ एक ही धारा में चलते रहे, आपको वही धारा, दूसरी धारा तो आपको दिखाई नहीं देती है। तो हम संसार में रहते हुए सभी कार्य करते हुए अगर जीवन का यापन करते हैं, जीवन को सीखते हैं, तो बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। इसलिए वो बात अलग है कि कुटिया में जाकर रहना, अलग तरह के वस्त्र धारण कर लेना, ठीक है, वो सिर्फ हम अपने जीवन के लिए करते हैं। हम चैलेंजेस को फेस करने की क्षमता नहीं रखते। इसलिए वो पुराना समय था जब पुराने समय में पहले सन्यासी लोग, उन लोगों ने तप कर कर के अपने आप को पूरा पका लिया था। पर ऐसे बहुत सी स्टोरीज भी आप सुनते हैं कि एक व्यक्ति जब घर से निकल जाता है, गृहस्थ को या अपने माता-पिता को, परिवार को छोड़कर संसार को दूसरे किसी कोने में जाके बैठना शुरू हो जाता है, पर वहाँ भी उसको शांति नहीं मिलती है, क्योंकि वो जो सीखना चाहता है वो अकेले बैठकर नहीं सीख सकता, कुटिया में रहकर नहीं सीख सकता। अगर हम वस्त्रों को उसके रंगों के ऊपर चले जाते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हमने भगवा कपड़े पहन लिया और हमने सब कुछ सीख लिया, उससे उसका कोई नहीं है। जो परमात्मा ने जो उस इस धरती के ऊपर जो भी चीज़ बनाई है सबके लिए, सबके लिए बनाई है, उसका अनुभव करना चाहिए। हर रंग का अपना अनुभव है, हर रंग अपने में अनोखा है। इस चीज़ को समझना तभी समझेंगे जब हर, हर तरह के रंगों को अपनाएंगे अपने जीवन में।
जी।
तो रंग सिर्फ वस्त्रों का रंग नहीं है, रंग का मतलब है कि हर परिस्थिति को जीवन में अपनाओ, इसमें रहते हुए निर्लिप्त अवस्था में रहो, तो चाहे आप कुटिया में रहो या घर पे रहो, एक समान रहेंगे।
जी, तो मैम अगला सवाल जान लेते हैं। मैम इनका सवाल है, बचपन से ही बहुत नेग्लेक्टेड फील करती हूँ, मेरी बात सही हो फिर भी कोई नहीं सुनता, क्या करूँ इस कंडीशन में मैं? मैम इसका, इस पे चर्चा करेंगे, लेकिन इससे पहले दर्शक जुड़ चुके हैं, उनका प्रश्न जान लेते हैं। हेलो।
हेलो,
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
राजीव शाह सर,
जी राजीव जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
पटना सिटी।
जी सवाल क्या है आपका?
ध्यान तो मैं करता हूँ मैम, मगर शुगर के बारे में पूछना चाह रहे थे रंजन सर।
शुगर के बारे में पूछना चाह रहे थे रंजन सर से। तो सर आप हमें डॉक्टर से पूछो में शाम पाँच से छः बजे कॉल कर सकते हैं। रंजन सर से आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका काम कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जी तो मैम, जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे इस सवाल पे, बचपन से ही बहुत नेग्लेक्टेड फील करती हूँ, मेरी बात सही हो फिर भी कोई नहीं सुनता, क्या करूँ इस कंडीशन में मैं?
सबसे पहले मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप ध्यान करिए, क्योंकि आपकी जो सोच है उसी चीज़ को आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। आप निग्लेक्ट जो हैं आप अट्रैक्ट कर रहे हैं उस नेग्लिजेंस को। आपके अंदर जो आपके विचार हैं, आप वही ऊर्जा आपके बाहर बिखरती है और उन्हीं तरह के लोगों को आप अट्रैक्ट करते हैं। तो आपको ऐसा लगता है कि बचपन से था, तो इसके मतलब आपके विचार बचपन से ही ऐसे थे। आप खुद को ह-, हमेशा निग्लेक्ट करती हैं। तो सबसे पहला काम आप करिए, आप स्वयं को इम्पोर्टेंस देनी शुरू करिए। जिस दिन आपने अपनी इम्पोर्टेंस अपने ही को देनी शुरू कर दी, तो धीरे देखेंगे कि धीरे धीरे आपको बाहर से भी वही प्यार, वही ऊर्जा मिलनी शुरू हो जाएगी और सभी आपको एक्सेप्ट करेंगे। तो सबसे पहला काम है खुद ही अपने को एक्सेप्ट करिए। उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप अपने ऊपर काम करिए, आप अपनी सोच को चेंज करिए, अपने साथ प्यार करिए। आप इसमें मिरर का भी प्रयोग कर सकते हैं। मिरर में खड़े होके कि मैं खुद को प्यार करती हूँ, खुद को समझती हूँ, तो इस तरीके से और ध्यान बढ़ाइए अपना, ताकि जो पुरानी आपकी बातें हैं, सोच है, विचार हैं, वो धीरे धीरे ध्यान के माध्यम से ख़त्म होती चली जाए।
जी।
जितना ख़त्म करेंगे उतना फ़ायदेमंद होगा।
जी मैम, दर्शक भी जुड़ चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं।
जी
हेलो।
हेलो मैम,
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मेरा नाम विशाल है, Vishal Thakur, and I am calling from Sydney. मैं सिडनी से बात कर रहा हूँ।
ओके विशाल जी, सवाल क्या है आपका?
uh, मैंने रिसेंटली मैम शुरू किया Meditation करना, और जब मैं Meditation करता हूँ तो कभी कभार जैसे ना काफ़ी हीट फील होती है और उसकी वजह से Meditation से ध्यान हट जाता है। तो I was just, मतलब मैं जानना चाहता था इसका कोई, uh, कोई तरीका है या इलाज है या।
सॉल्यूशन। जी। जी मैम, Meditation में हीट फील होती है।
जी हाँ विशाल जी, आ, आप ध्यान करते हैं, इसके लिए बहुत ही शुक्रिया आपका, धन्यवाद करते हैं आपको कि आपने अपने जीवन को परिवर्तन लाने के लिए कार्य शुरू किया। आप ध्यान में होने वाले अनुभव आपको pmc hindi में मिलेंगे। आपको अंदर हीट महसूस होती है, कोई बात नहीं, ये ध्यान का ही एक अनुभव भी है। कभी हमें गर्मी ज़्यादा लगती है, कभी हमें ठंड ज़्यादा लगती है, ऐसे ही कभी हमारी बॉडी में पेन्स होती हैं और हमारे चक्रास में हमें इसका महसूस होता है, ऊर्जा का महसूस होता है। आप ध्यान करने से पहले पानी पीजिए, उस पानी का सेवन करिए और ध्यान करने के बाद भी पानी का सेवन करिए। और धीरे-धीरे जब आप ध्यान से उठ जाएं तो आपके अंदर जो ऊर्जा है, ठीक है, अगर आपको ज़्यादा लगती है ऊर्जा तो आप धरती के ऊपर अपने पैरों के नीचे जो पंजे हैं उनके ऊपर आप खड़े हो जाइए, तो आपकी ऊर्जा की कम, आपको कम लगेगा। आप पेड़ हैं, पेड़ों को हग कर सकते हैं, अपनी ऊर्जा को पेड़ों में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आपके पास जो पावर आती है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये ध्यान के अनुभव है। pmc hindi पे आप ध्यान से होने वाले अनुभव अलग-अलग तरीके के हैं, आप उसको ज़रूर सुनिए। जी
जी, तो विशाल जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। जी तो मैम अगला सवाल जान लेते हैं। मैम इनका सवाल है कि क्या एक शादी के बाद अगर उसमें डाइवोर्स हो जाए तो क्या दूसरी शादी का सोचना सही है?
हाँ, कुछ गलत नहीं है। अगर हमारा डाइवोर्स हो गया और फिर भी हमारे अंदर से इच्छा है कि हमें वैवाहिक जीवन ही जीना है, तो आप कर सकते हैं शादी, क्योंकि आपके जीवन में ऐसा लिखा हो सकता है कि आपको आगे जीवन में कुछ और समझना है, सीखना है, तो आप शादी और कर सकते हैं। जी।
जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं। मैम इनका सवाल है, ध्यान के बाद अब जब मैं जागरूक होकर देख रही हूँ तो जिन चीज़ों से लोगों को खुशी मिलती है मुझे वो चीज़ें करने की बहुत इच्छा होती है, पर वो मेरे से नहीं हो पा रही, जैसे वो चीज़ मेरे लिए है ही नहीं। ये स्थिति मेरे अंदर न जाने कहाँ से आ गई, मुझे समझ नहीं आ रहा। क्या मेरी इच्छाएं मेरे अंदर दबी हुई हैं क्या?
ऐसा नहीं है कि हम एकदम साहस को छोड़ दें और हमारे साथ ऐसा नहीं हो पा रहा। आप ध्यान कर रहे हैं, आपके अनुभव भी हो रहे हैं, बट आपको पूरी तरह से जो सेटिस्फेक्शन है वो नहीं मिल रही है और आप इसके लिए करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी सोच भी बीच में इन्वॉल्व कर हो रही है। आप अपने आप को बिल्कुल इस तरीके से मत समझिए कि हाँ भाई ये मेरे लिए नहीं है। आप अपने लिए अपने आप को बिल्कुल ख़त्म मत करिए, अपना कार्य करते रहें। आपको इसका जो विजन है अपने आप स्वयं से क्लियर होगा कि आपको और क्या सीखना है। ज़रूरी नहीं है कि जो सब सीख रहे हैं वही आपने भी सीखना है, परंतु आपने क्या सीखना है आपके लिए अलग एक धारा हो सकती है, अलग चैनल हो सकता है, आपका मार्ग अलग हो सकता है। तो आप ध्यान करते रहेंगे, बुक्स पढ़ते रहेंगे, तो आपको आपका अपना मार्ग ज़रूर मिलेगा। और इसके लिए उदास मत होइए, ध्यान करते रहें और आगे बढ़ते रहेंगे तो आपका रास्ता साफ होता चला जाएगा।
जी मैम, अभी आप ध्यान के लिए बता रहे हैं, बुक्स पढ़ने के लिए बता रहे हैं, तो यहाँ पे जो एक और इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल है, जो पत्री सर के चार प्रिंसिपल्स है, उसमें से सज्जन सांगत्य को भी वो बहुत महत्व देते हैं। तो मैम मैं चाहूँगी कि उसके महत्व के बारे में भी आप हमारे दर्शकों को बताएं।
जी, जो सज्जन सांगत्य है वो क्या है, हर किसी का अपना अपना अनुभव होता है और ज़रूरी नहीं है कि वो अनुभव हर कोई का होगा ही होगा, परंतु हमें सुनने से क्या होता है कि जैसे हम बुक्स पढ़ते हैं, स्वाध्याय करते हैं, ऐसे ही अनुभव सुनते हैं, तो अगर हम भी ध्यान कर रहे हैं और ध्यान करने से हमारे जीवन में भी कभी कुछ ऐसी घटना घटी या हमें अपना पास्ट याद आ गया तो हम उसके साथ रिलेट कर लेते हैं। तो इसलिए जो पहले एक पद्धति चल रही थी कि हमारे जो अनुभव हैं उसको हमें बाहर डिस्कस नहीं करना। ऐसा नहीं है। जब हम अपने अनुभवों को दूसरों के साथ शेयर करते हैं तो जाने अनजाने में हम उनकी भी मदद करते हैं। बहुत से लोगों को एनकरेजमेंट मिलती है, इससे उत्साह मिलता है कि हाँ, हम भी ये करने से इस मार्ग में आगे बढ़ सकते हैं। हमारे जीवन में ये कठिनाइयाँ हैं और इन कठिनाइयों का सलूशन हम खुद अपने अंदर से ही निकाल सकते हैं। जब हम अपनी ऊर्जा को बढ़ा लेते हैं तो सभी के आंसर्स हमें अपने अंदर से मिलते हैं। ये जो बाहर से अनुभव हैं ये हमें सपोर्ट करते हैं, पर जब तक आपका अपना अनुभव ना हो जाए तब तक आप साधना करते रहें। और ऐसा भी नहीं है कि उसी तरह का अनुभव आपको होगा, आपका कोई अलग से अनुभव हो सकता है और आपके अनुभव से और कोई आत्मा और कोई जन लाभान्वित हो सकता है। तो इसलिए हमेशा पत्री सर ने ये प्रिंसिपल इसीलिए बनाए हैं कि जाने अनजाने में हम कैसे मदद कर देते हैं किसी दूसरे की। और कई बार हमारे ब्लॉकेजेस भी होते हैं, हम अनुभव तो कर लेते हैं बट फिर भी अंदर ही अंदर उसी सेम ब्लॉकेज के साथ घूमते हैं। तो जब हम बोलते हैं, जब हम बात करते हैं, अपने मुख से निकालते हैं, तो हमें अपनी वाणी को सुनने की भी आदत धीरे-धीरे आ जाती है। कभी-कभी हमारे ही मुख से जो हमारी कठिनाइयां हैं उनके सलूशन निकल जाते हैं दूसरों को बताने के चक्कर में।
जी।
तो इसलिए हमेशा अपनी भी वाणी सुनिए, स्वाध्याय सज्जन सांगत्य करते रहें, क्या पता अपनी ही वाणी से आपका उत्तर आपके सामने आ जाए।
जी मैम, बहुत ही खूबसूरती से आपने बताया। दर्शक भी जुड़ चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हाँ जी।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
सुधीर बोल रहा हूँ नागपुर से।
जी सुधीर जी, सवाल क्या है आपका?
हाँ, मेरा मेरा सवाल है कि जो ध्यान करना है वो स्नान आदि के पहले करना है कि बाद में करना है?
ध्यान जो है किससे पहले किससे बाद में, एक बार अपना प्रश्न दोहरा सकते हैं?
स्नान के आ पहले करना है कि बाद में करना है?
जी, स्नान से पहले करना है या स्नान के बाद करना है? जी सुधीर जी।
सुधीर जी, ध्यान हम कभी भी किसी भी समय कहीं पर भी कर सकते हैं। हमें स्नान से पहले, स्नान के बाद, खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद कभी भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो सामग्री यूज़ हो रही है वो सामग्री हमारे साथ हर क्षण हर पल रहती है, उसका कोई समय निर्धारित नहीं है। शरीर हमारे पास है जब तक हम जिंदा हैं, श्वास हमारे पास हैं, हमेशा रहते हैं जब तक हम जिंदा हैं, और समय हमारे पास है। तो इसलिए उसके लिए कोई परहेज़ नहीं है कि आप नहा के करें, बिना नहाए करें, कौन से स्थान पे, रोज़ ही एक ही स्थान पे करें, ऐसा भी कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, अगर होता है तो अच्छी बात है। अगर आप कर सकते हैं, आपको लगता है कि आपको उससे बहुत रिलीफ मिलता है, आप नहा के करना चाहें तो करिए। अगर नहीं है, आप लेट भी उठे या आपके पास अभी नहाने का समय नहीं है, उसके लिए ध्यान को मत छोड़ें। तो फर्स्ट प्रेफरेंस जो है वो ध्यान को देनी है। आप अपने शौचालय वगैरह से निवृत्त होकर अगर वो उसकी ज़रूरत है तो आप ध्यान में पहले बैठिए, बाद में किसी और काम को करिए।
जी, तो सुधीर जी, जैसा कि मैम ने बताया, आप ध्यान को किसी भी समय कर सकते हैं, ध्यान का कोई समय नहीं है, जब आपको समय मिले तब आप ध्यान करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक जुड़ चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो, हेलो,
फिर वो बाकी जो होते स्वाध्याय देखती हूँ, अभी भी पढ़ती हूँ।
हेलो।
हेलो,
जी मैम, पहले नाम जान सकते हैं आपका?
हाँ, जयश्री, नोएडा से।
जयश्री जी, कहाँ से बात? नोएडा से। जी, सवाल क्या है आपका?
मैंने अभी बताया, मैं थोड़ा रेस्टलेस हो जाती हूँ जब मैं ये करती हूँ, ध्यान करती हूँ। और दूसरा ये था कि जब मैं सोती हूँ तो मैं मेरे टांगे मतलब पलटी मार के हाथ ये करके वैसे ही लेट जाती हूँ, स्वास्थ्य पे ध्यान देती हूँ और वैसे सोती हूँ। तो वैसे मतलब कर सकते हैं या नहीं? क्योंकि तबीयत जब ठीक नहीं होती तो मैं लेटती भी हूँ तो वैसे ही करती हूँ, सोते वक्त वैसे ही कर लेती हूँ।
जी जयश्री जी।
जी जी जयश्री जी, आप ध्यान करती हैं, बहुत अच्छी बात है।
जी मैम।
ध्यान क्या चीज़ है कि आपके अंदर एक जो जीवन का कमरा आपने हमेशा के लिए पहले से बंद रखा हुआ था, उसको खोलकर आपने सफाई करनी शुरू कर दी है। तो जब आप बंद कमरे की सफाई करेंगे तो धुआं उड़ेगा। धुआं का मतलब है यहाँ पर विचार आपके, आपको उससे सुफोकेशन होती है आपको। पर आप अगर संकल्प लेके करेंगे कि हाँ मुझे तो बैठना ही है, एक घंटा आधा घंटा जो आपका समय है, मैं बैठना ही बैठना है, चाहे कुछ भी हो जाए, तो क्या है कि शुरू शुरू में आपको सफोकेशन लगेगी, आप बाद में धीरे धीरे इसी में सुकून में आना शुरू हो जाएंगे। जब सफाई होनी शुरू हो जाएगी। उन विचार की जो आपके अंदर दबे हुए हैं वो धीरे धीरे आप जब निर्विचार अवस्था में होंगे, केवल सांस के साथ रहने की आदत डाल देंगे, तो ये विचार आपको छोड़कर जाते चले जाएंगे, जिससे कि आपके अंदर वो खालीपन जिसकी आपको इंतज़ार थी, और बिना किसी रेस्टलेसनेस के आप उसको शांति से उस परिस्थिति में रह पाएंगे। इसलिए कोई नुकसान नहीं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पहले पानी पी सकती हैं, ध्यान में बैठने से पहले पानी पीजिए, ध्यान में उठने के बाद पानी पीजिए। और दूसरी चीज़ आपने कही कि आप कभी-कभी कभी-कभी ठीक है, रात को सोने से पहले आप ध्यान करती हैं, लेट कर ध्यान करती हैं, तो कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है। परंतु इतना ज़रूर है कि अगर आप बैठ कर ध्यान करेंगी तो आपके अंदर ज़्यादा ऊर्जा जाएगी, और अगर आप लेट के करती हैं, जैसे एक गिलास को लिटा दिया जाए तो कितना पानी भरेगा, परंतु पानी रहता है, उसमें ऊर्जा रहती है। तो इसलिए आप अगर कर सकते हैं बैठ के तो रात को भी 15-20 मिनट, आधा घंटा बैठ के फिर लेट जाइए। और अगर नहीं है, थकान हो रही है या रेस्टलेस फील कर रहे हैं तो लेट के भी करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
जी, तो जयश्री जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम अगला सवाल जान लेते हैं। मैम इनका सवाल है, यदि मैं किसी काम के लिए योग्य हूँ, ये बताना भी क्या अपनी योग्यता का अहंकार करना तो नहीं कहलाता?
अगर हम कोई बात किसी को बताते हैं, बताने के बाद इसका अवलोकन केवल आप ही कर सकते हैं कि आपने दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ये बात कही या कैसे कही, या एनकरेजमेंट के लिए कही, या जस्ट अपना अनुभव शेयर किया, तो इसका आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये क्या चीज़ है। हाँ, अगर उसके बाद अगर आपके मन में दूसरे को नीचा दिखाने की बात है तो ये आपकी ईगो है, आपका अहंकार है। आपका मन जब काम करना शुरू कर देगा कि नहीं, मैं ही उससे अच्छा हूँ, मैं ही ऐसे कर सकता हूँ, जब ये क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट्स, ये विचार चलने शुरू हो जाएंगे तो इसका मतलब आप ईगो के साथ हैं, आप अहंकार के साथ हैं। हाँ, किसी को एनकरेज करना, अपना अनुभव बताकर, अपनी योग्यता बताकर, तो ये अहंकार नहीं है, ये हम कर सकते हैं शेयर।
जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है, आजकल लोग बिना सोचे समझे किसी के भी करेक्टर पे कमेंट कर देते हैं। मैं खुद इस चीज़ में फंसी हूँ। जब मेरे बारे में बात होती है तब मैं लोगों को समझाने में लग जाती हूँ। मैं जानती हूँ कि किस किस को समझाऊंगी, पर खुद को रोक नहीं पाती। लोगों को ऐसे सवाल करके दूसरों को हर्ट करने में क्यों मज़ा आता है?
जब ये प्रश्न आता है कि लोग मुझे हर्ट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हम अपने अंदर ये पहले से ही तैयार बैठे। देखिए, ये ऊर्जा का खेल है। जैसी ऊर्जा हम बाहर भेजेंगे, जैसे विचारों को हम रखेंगे, जैसा हमारा स्वभाव होगा, हम उसी तरह के लोगों को अट्रैक्ट करेंगे, उसी तरह के लोगों को हम समझेंगे और हमें हमारे जीवन के अंदर वही लोग आएंगे। इस चीज़ को हमें समझना है। ये नहीं आप कितना भी किसी को समझा लो, परंतु जब तक अपने में परिवर्तन नहीं लाओगे तब तक कोई समझाने का फ़ायदा नहीं है। आप सेम चीज़ को अट्रैक्ट करोगे। आज से आप ये समझना शुरू करो, अपने ध्यान को बढ़ाओ, ध्यान से ये समझो कि मेरे अंदर मैं क्या-क्या सोचता हूँ, क्या ये सबसे पहले ओरिजिनेटिंग मेरी ही है, मेरे ही अंदर ये बीज हैं जो बाहर वाले लोग मेरे से अट्रैक्ट होकर मुझे ये काम कर रहे हैं। तो आपके सामने जो लोग आ रहे हैं वो आपका एक दर्पण है, जो आपका मिरर है, जो आपको दिखाते हैं कि आपके पास ये ये पड़ा हुआ है, इसको उखाड़ कर बाहर फेंक दो। ये जो खेती हमने कर दी है अपने विचारों के माध्यम से, उसको निकाल कर बाहर फेंक दो, ताकि हम और अधिक जीवन में अच्छे विचारों के लोग जो कि हमें स्वीकार करें। सबसे पहले आप अपने को ही स्वीकार करो ना, आप जैसी भी हो, जिस भी परिस्थिति में हो, जो भी सोचते हो, निग्लेक्ट फील करते हो तो पहले आप ही करते हो। यहाँ से अपने को पहले प्यार करना शुरू करो, फिर उन विचारों को ख़त्म करो ध्यान के माध्यम से। आप देखिए आपके जीवन में परिवर्तन होगा ही होगा।
जी मैम, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम ध्यान तो करना चाहते हैं पर हमारा वो एनवायरनमेंट जो होता है हम नहीं कर पाते हैं। उसमें नेगेटिविटी, जैसे हम तो पॉजिटिव होना चाहते हैं लेकिन आसपास जो लोग हैं वो बातें नहीं कर रहे पॉजिटिव, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करें?
हम क्या लेकर चल रहे हैं कि हमारे आसपास का एटमॉस्फेयर ठीक नहीं है।
आपके पास इतनी क्षमता है कि आप अपने ध्यान के माध्यम से अपनी ऊर्जा को बढ़ाओ। जब आप अपनी ऊर्जा को बढ़ा लोगे, आपको ध्यान करना है अपने साथ करना है, ना कि किसी के साथ करना है। आप रात को सोते हो बिस्तरे के ऊपर, किसी के साथ आपको लगता है कि जब तक कोई और नहीं सोएगा मैं नहीं सो सकता, ऐसा तो नहीं होता। तो हम रात को सोने से पहले क्या करते हैं, बिस्तरे पे लेट जाते हैं, अपनी वो सिचुएशन बना लेते हैं, लेट गए आराम से, आंखें बंद कर ली और ऐसा है कि निद्रा में जा रहे हैं, सोचते भी नहीं शायद। तो ध्यान करने से पहले हम क्यों सोचते हैं? हम तब तो नहीं सोचते, तब भी हमारे पास वही सब लोग होते हैं, वही सारा एटमॉस्फेयर होता है। हमें क्यों नींद आ जाती है, हम क्यों शून्य में चले जाते हैं? क्योंकि हम ऐसा चाहते हैं। उस परिस्थिति में हमने अपने चारों तरफ एक, कहते हैं ना, बाउंड्री बना ली है कि नहीं, मुझे एटमॉस्फेयर मिलना चाहिए ऐसा, मुझे ऐसे लोग मिलने चाहिए, मुझे मेरे परिवार के लोग भी ऐसे ही मिलने चाहिए, समाज के लोग भी ऐसे ही मिलने चाहिए कि मैं ध्यान कर सकूं।
जी।
आप उल्टा क्यों नहीं करते कि मैं ध्यान कर रहा हूँ, मेरी ध्यान की ऊर्जा से मेरे आसपास सब में परिवर्तन आएगा। तो इसलिए आज से शुरुआत अपने साथ करिए।
जी।
आपका अधिकार केवल अपने ऊपर है, बाहर का आपका अधिकार नहीं है। अपनी ऊर्जा को बढ़ाइए, आपकी ऊर्जा से बाहर की नकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक जो भी एटमॉस्फेयर आपको लगता है वो ठीक हो जाएगा।
जी।
ऐसा भी तो हो सकता है जो नेगेटिव लोग, लोग जो आपको लग रहे हैं वो आपको आगे बढ़ाने के लिए उस रास्ते पे आ रहे हैं। तो समझने की बात है केवल।
जी जी मैम, इसी के साथ दर्शक जुड़ चुके हैं, उनका प्रश्न जान लेते हैं। हेलो।
हाँ जी नमस्कार।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
राकेश कुमार रमन।
जी राकेश जी, सवाल क्या है आपका?
मेरा सवाल है ध्यान क्या है?
ध्यान क्या है? जी जी मैम, चाहूँगी ध्यान के महत्व को आप इन्हें समझाएं।
जी।
राकेश जी, आपने pmc hindi में ही फ़ोन किया है लाइव में, और आशा करते हैं कि आपने यहाँ का जो चैनल होगा उसको सब्सक्राइब किया होगा। उस पर बहुत से लोगों के अनुभव हैं। अभी ध्यान क्या है? ध्यान हमारी ज़ीरो स्टेट है, जब कोई विचार नहीं होता, शून्यता होती है। हम हंड्रेड परसेंट माइंडफुलनेस के साथ जीते हैं। जो भी हम काम कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि आंखें बंद करके ही ध्यान होता है। हंड्रेड परसेंट जब हम जो काम कर रहे हैं उसके साथ होते हैं, निर्विचार होकर, केवल वो जो कार्य कर रहे हैं उसी के प्रति जो हमारे विचार हैं उनको साथ लेकर चलते हैं। तो निर्विचार होकर जब हम कार्य करते हैं माइंडफुलनेस के साथ, वही ध्यान है उसकी आदत डालने के लिए, ताकि वो ऊर्जा हमें मिले और हमारे शरीर में, हमारी फिजिकल बॉडी में या हमारी मेंटल बॉडी में, हमारी स्पिरिचुअल बॉडी में उस ऊर्जा का इफ़ेक्ट हो और हमारी सफाई होती रहे। उसके लिए हमें ज़रूरी है हम अपनी टांगों को क्रॉस करें, दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में फंसा लें, किसी आरामदायक स्थान पर बैठ जाएं या कुर्सी पर बैठ जाएं और आंखें बंद कर लें, स्पेक्स उतार दें और केवल अपनी आती हुई श्वास और जाती हुई श्वासों के साथ हो जाए। शुरू शुरू में आपके विचार आएंगे, विचारों के साथ आपको खेलना नहीं है, केवल साक्षी भाव से विचारों के साथ रहना है। और धीरे धीरे आप चाहे पहले बार में एक सेकंड के लिए शून्य अवस्था में जाएं तो उस सेकंड का विचार नील हो जाता है। उसके बाद धीरे धीरे यही जो है बढ़ता चला जाएगा, आपके विचार कम होते चले जाएंगे और आप शून्यता में जाते रहेंगे, ऊर्जा के साथ रहेंगे और अपने ही अंदर के ज्ञान को, फिजिकल बॉडी के चैलेंजेस को, मेंटल बॉडी के चैलेंजेस को, स्पिरिचुअल जो ज्ञान है आप पाना शुरू कर देंगे। ध्यान शून्यता ही है। जी
जी, तो राकेश जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। यहाँ पे मैम ने आपको ध्यान के महत्व के साथ ध्यान की प्रक्रिया को भी समझाया है। तो आज से ही ध्यान शुरू करें, 40 डेज Meditation का संकल्प लें और 40 डेज के बाद हमें दोबारा कॉल करके अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, इसी के साथ वक्त हो चला है कार्यक्रम को विराम देने का, तो इतने सारे दर्शकों के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
जी, तो इसी के साथ मैं अपने दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, इस कार्यक्रम में कॉल करने के लिए।
thank you.
जैसा कि ये कार्यक्रम हम हर गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को लेकर आते हैं, तो कल फिर मिलेंगे शाम 4 से 5 बजे। तब तक के लिए देखते रहें pmc hindi चैनल। नमस्कार।
pmc hindi बदले जीवन, बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।